Hi, this is Ankit Tiwari और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel motivation for all.
Hello friends, late night अभी लगभग 11 बजने को जा रहे हैं और मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ क्योंकि अपडेट ही इतना अच्छा है। सभी TECHNICIAN, ALP, JE सभी की joining के रिगार्डिंग बहुत अच्छा अपडेट आया है। अभी ये JHANSI मंडल की तरफ से अपडेट है, JHANSI डिवीज़न की तरफ से ये अपडेट आया है। इसमें अभी कुछ दिन पहले ही TECHNICIAN का दिया गया था और अभी पूरा कंबाइंड दिया गया है। और इससे पहले इसमें ये जो भी आपके joining के लिए जो इम्पोर्टेंट दस्तावेज़ हैं, जो भी आपके इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, उसके रिगार्डिंग शुरुआत में ही दिया है। आप सभी उस एनसीआर की वेबसाइट पर जाके डाउनलोड करके देख सकते हैं। इसमें security and witness in immunity bond, attestation form, character certificate और सैम्पल कॉल लेटर, ये चार चीज़ें दी हुई हैं। इसके बारे में पूरा अच्छे से समझाया गया है। साथ में कोविड नाइन्टीन की वजह से क्या-क्या आपको सुरक्षा, क्या-क्या आपको ये आरोग्य सेतु ऐप, इन सब चीज़ों को डाउनलोड करके और किस तरह से वहाँ पे जाना है, mask, sanitizer, social distancing maintain करते हुए जो भी दिशा निर्देश कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग है उसके लिए भी लिंक प्रोवाइड किया गया है। उसको आप डाउनलोड करके और समझ सकते हैं, देख सकते हैं कि किस तरह से जाना है हमें और किस तरह से तैयार होकर अपना सैनिटाइज़र और मास्क वगैरह पहन के वहाँ पे जाना है। सैनिटाइज़र के साथ जाना है, टाइम टू टाइम सैनिटाइज़ करना है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रखना है। तो इसके रिगार्डिंग ये पूरा अपडेट यहाँ पे दिया गया है। इसमें लिखा गया है JHANSI मंडल का जो भी रह गया था कि जितने लोगों की joining प्रोसेस जो कोविड नाइन्टीन की वजह से रुकी थी उसको रिज्यूम किया जा रहा है। और सबसे पहले ये TECHNICIAN के बारे में बताया गया था, साथ में जो इम्पोर्टेंट जो डॉक्यूमेंट्स था उसके बारे में बताया गया है कि सभी दस्तावेज आपके शैक्षणिक योग्यता आदि जितने भी जो ओरिजिनल हैं और साथ ही सेल्फ अटेस्टेड दो सेट उसकी कॉपी, जो भी आपके टेंथ ट्वेल्थ के मार्कशीट हैं, आपका आईटीआई सर्टिफिकेट है, आपका डिप्लोमा डिग्री का सर्टिफिकेट और डिग्री है, वो सभी आपको लेके जाना है। Bank passbook, Aadhaar card, PAN card, इसका ओरिजिनल और जेरोक्स दोनों, साथ में और भी बहुत सारे जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो सभी अटेस्टेड वगैरह होते होने चाहिए। प्रमाण पत्र वगैरह जो आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट है उसके बारे में भी सारा कुछ दिया गया है। इसका आपका पूरा कंप्लीट डिटेल आप एनसीआर के वेबसाइट पे जाके देखेंगे, वहाँ पे देखेंगे और बहुत अच्छे से एक एक लाइन को आपको पढ़ना है। मैं तो खैर ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैं सारा अच्छे से एक्सप्लेन नहीं करूँगा, सारा कुछ एक एक चीज़ नहीं पढ़ूंगा, लेकिन आप अपने joining से पहले ज़रूर वेबसाइट पर जाके इस सारी चीज़ों को अच्छे से समझिएगा, पढ़िएगा, उसके बाद ही आपको अपनी joining के लिए जाना है। तो ज़रा आप डेट के बारे में बात करते हैं। TECHNICIAN का एक जुलाई से ये लोग start कर रहे हैं। TECHNICIAN थ्री इलेक्ट्रिकल पावर सैंतालीस नंबर कैटेगरी को एक जुलाई को बुलाया है। ऐसे ही उनचास नंबर कैटेगरी को दो जुलाई को, ऐसे ये कंटिन्यू पूरा चलता जा रहा है आपका। ये देखिए इसमें TECHNICIAN थ्री इंजीनियर फिटर, इसमें कैटेगरी नंबर इकसठ को दस जुलाई, इसमें लिखा है six out of nine candidate called as per merit. बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनका अपडेट किया जा रहा है और ये छः नौ दो हज़ार बीस तक अपडेट हो जाएगा। उसके बाद जो भी स्टूडेंट्स बचे रहेंगे उनको बाद में बुला लिया जाएगा एज पर मेरिट। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप ये सब ये मत समझिए कि यहाँ पे नौ थे तो छः ही को क्यों बुलाया, क्योंकि बाकी का अपडेट नहीं है, कुछ रह गया होगा उनका तो वो बाद में बुला लेंगे, ज़्यादा टाइम का डिफरेंस नहीं आएगा। तो आपको पंद्रह सोलह जुलाई तक तो आपको TECHNICIAN के सभी कैंडिडेट्स को बुलाया जा रहा है JHANSI मंडल में। जैसे ही TECHNICIAN का ख़त्म होता है उसके बाद जेई का जो शेड्यूल तय किया गया है, जेई में जो जेई सिविल वाले हैं, जेई इंजीनियरिंग पीवे, उनको 21 से 24 जुलाई, इन सब का ये डिटेल बाकी जो है वो बाद में अभी स्टूडेंट्स का नाम दिया जाएगा। ऐसे ही JE diesel electrical category number 40 4 अगस्त, जेई सिग्नल 5 अगस्त, जेई टेलीकॉम भी 5 अगस्त, जेई इलेक्ट्रिकल जर्नल 6 अगस्त को। तो ये धीरे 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 फिर नीचे देखेंगे जेई इलेक्ट्रिकल टीआरडी, इनको 17 और 20 जुलाई को। ऐसे ही ये कंटिन्यू चलता जा रहा है। फिर सात आठ को बुलाया है, सात अगस्त को, फिर 27 जुलाई को जेई वर्क्स को, जेई सिविल ड्राइंग को उनतीस सात को बुलाया है। तो अगस्त और जुलाई इसमें जेई का भी काम कंटिन्यू रहेगा। और नीचे जो आपका दिया गया है ये एएलपी पैनल शेड्यूल्ड है। तो एएलपी को सत्रह आठ से बुलाया जा रहा है, मतलब सत्रह अगस्त से इनको बुलाया जा रहा है। जितने भी एएलपी कैंडिडेट्स हैं सत्रह से कंटिन्यू इनका चलेगा, सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस, और पर डे जो स्टार्टिंग है उसमें फिफ्टीन कैंडिडेट को और लास्ट में कहीं तेईस को भी सत्रह को बुलाया है, जो तेईस तारीख को उसमें सत्रह कैंडिडेट को बुलाया है। टोटल JHANSI को तीन सौ अड़तालीस एएलपी अलॉट हुए थे, उसमें से तीन सौ सैंतालीस को कॉल किया जा रहा है। एक शायद कोई कारणवश रह गया होगा या और कोई बात होगा, शायद उनका इन फ्यूचर विदहेल्ड कैंडिडेट्स के साथ उनका दिया जाए, क्योंकि बारह विदहेल्ड कैंडिडेट उनको भी JHANSI डिवीज़न अलॉट किया गया था, तो उनका भी नाम इसमें नहीं है। तो वो विदहेल्ड कैंडिडेट्स के साथ उनका आगे का शेड्यूल ज़रूर जारी किया जाएगा जल्दी ही। तो ये सत्रह से लेके और सोलह नौ तक, सोलह सितंबर तक, ये लेट ज़रूर है, लेकिन अब कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए, कम से कम अब प्रोसेस तो एटलीस्ट start हुआ है। और आगे जो भी ट्रेनिंग शेड्यूल आएगा एज पर ट्रेनिंग शेड्यूल उन सभी की ट्रेनिंग भी start होगी जल्दी से जल्दी। तो ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह के रिगार्डिंग JHANSI मंडल से तो अच्छा अपडेट आ गया। अभी आगरा और इलाहाबाद का इंतज़ार रहेगा, आगरा और इलाहाबाद कितना जल्दी देते हैं। और सबसे बड़ा इंतज़ार, सिर्फ इतने से काम नहीं चलेगा, इनकी joining तो हो रही है लेकिन इनकी ट्रेनिंग कब से start होगी ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि बिना ट्रेनिंग के तो काम आगे होना नहीं है। तो आप ट्रेनिंग शेड्यूल पे भी नज़र बनाए रखें और देखें कब तक आता है। साथ में जो भी एएलपी TECHNICIAN और जेई के जो Waiting कैंडिडेट है, स्पेशली मैं एएलपी TECHNICIAN की बात करना चाहता हूँ, क्योंकि जेई की joining पहले हो रही है, जेई को पहले बुलाया जा रहा है, तो ये आपके लिए डायरेक्ट बेनिफिट है एक तरह से।
क्यों? क्योंकि जितने भी जो जेई में सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं, जो एलपी में सिलेक्टेड थे और जेई में भी सिलेक्टेड थे, जो भी कॉमन कैंडिडेट थे वो पहले जेई ज्वाइन कर लेंगे, जिसकी वजह से एएलपी में वो डायरेक्ट जो है ज्वाइन करने नहीं जाएंगे, शुरुआत से ही बाहर हो जाएंगे, शुरुआत से ही वो लेफ्ट कर देंगे उस जॉब को, एएलपी के जॉब को, तो आपको डायरेक्ट इसका बेनिफिट मिलेगा। तो ये एक अच्छी खबर है Waiting वाले कैंडिडेट्स के लिए और होपफुली आप लोगों का भी नंबर बहुत जल्दी आएगा। और जितने भी जो JHANSI के ALP TECHNICIAN और JE candidate selected candidates हैं उन सबको बहुत सारी शुभकामनाएं और बधाई। सभी का नाम आ गया है और जिनका रह गया उनका भी जल्दी आ जाएगा, ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। तो सभी को कॉन्ग्रेचुलेसन और का, काफ़ी अच्छी खबर है, तो खुश हो, हो जाएं आप सभी। और जल्दी ही आपका शेड्यूल भी आ जाएगा कि आपका ट्रेनिंग कब से start होगा, उसका भी इंतज़ार सभी कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।